समानी सरश्यों ने अपने विशार व्यक्त किये हैं मैंने सब का नूप भी लिया इसे इस हकीकट को सबी स्वीकार करेंगे कि दिल्ली पुलिस का जहां तक तवाल है यह विश्वकी सबसे बड़ी मेट्roporpolis हमारी दिल्ली की है चन संख्या भी दिल्ली की लगबग एक करोण असी लाग से उपर की है यह भी हकीकत है कि यह दिल्ली यह कैपिटल कई अंड राजियों के साथ भी जुड़ी हुई है और दिल्ली एक ऐसी मेट्रिपोल्टन सीटी है कि दूसरे राजियों से भी और बाहर से भी लगबग 40 लाग की संख्या में लोगों का प्रदिल आना जाना होता है जो कि अस्ठाई रूप से दिल्ली में नहीं रहते हैं दिल्ली में दिल्ली पुलिस के उपर कई प्रकार की मल्टी डाइमेंशनल रिस्पांसमिल्टीज हैं बहुत सारी है लेकिन यह कहना कि दिल्ली पुलिस अपनी किसी जिम्मेदानी का दरवाह बखुबी नहीं कर भा रही है मैं समझता हूँ कि दिल्ली पुलिस के साथ भी नियाए नहीं होगा मैं यह भी नहीं कहना चाहता हूँ कि हमारी दिल्ली पुलिस पूरी तरह से पर्फेक्ट है यह मैं कोई दाबा नहीं करना चाहता हूँ यदि कोई व्यक्ति अपने में परफेक्ट नहीं हो सकता है डिप्टी शेर्वेंट सेर तो कोई आर्गनाईजेशन अपने में परफेक्ट कैसे हो सकता है उसमें कमिया होंगी है लेकिन जहां तक बन सका है जबसे यह जिम्मेदारी हमने समाली है उसके पहले भी लोगों ने कदम भी उठाए है दिल्ली पुलिस की स्ट्रेंग्ट कम है ऐसा हमने महसूस किया और मैं आपको जानकारी देना चाहता हूँ उप सभापती महोदे 2015 में ही 4227 पोस्ट हमारी सरकार ने सैंक्षन किये हैं दिल्ली के लिए जब यह मैंने अनभो किया कि यहां दिल्ली पुलिस की स्ट्रेंग्ट कम है तब इतने सैंक्षन हुए है जबकि इसके पहले लगबग 10 वर्सों में बामुश्किल अठारह जार बीस जार की स्ट्रेंग्ट बढ़ी होगी लेकि एक साल में इस काम को किया है और आगे भी पुलिस की स्ट्रेंग्ट हम यहां पर बढ़ाने वाले हैं सैंक्षन्ट स्ट्रेंग्ट जो हमारी दिल्ली पुलिस की है वह एप्राक्समेटली 84,536 की है मैं ऐसा मानता हूँ कि जैसे कई मानी सरस्यों ने यहां की महिलाओं की सुरक्षा के संब्द में भी प्रस्ट नकड़ा किया है तो उप स्वापती महद है मैं आपके संग्यान में एहलाना चाहता हूँ कि हमारी सरकार आने के बाद और ग्रह मंत्राले के जिम्मेदारी जब मुझे मिली मैंने कहा कि पुलिस मुहक्में में भी महिलाओं की सुरक्षा व्योस्ता इंशूर करने के लिए आवस्चक है कि महिलाओं का प्रतनिधित तो बढ़ना चाहिए और दिल्ली के लिए भी हमने महिलाओं का रिपर्जेंटेशन 33 परसेंट होना चाहिए दिलही पुलिस की जो स्टेंग्थ है उसमें और इतना ही नहीं सभी राजियों को भी सभी राजियों के मुख्यमंद्रियों को भी हमने अपनी एडवाइजरी भी भेजी है कि आप अपने अपने राजियों में भी इस महिलाओं का प्रतिशब पुलिस के अंतरगत लगबग 9060 के आसपास सुनिश्चित करने का प्रयत्न करें वैसे महिलाओं की सुरक्षा के संब्ध में बहुत सारे कदम उठाए हैं यदि आपकी इसाज़त होगी तो मैं उसकी जानकारी भी दे सकता हूं जैसे modern technology का maximum जितना उप्योग किया जा सकता है वो करने की हम लोग कोशिस कर रहे हैं एक हिनमत है महिलाओं की सुरक्षा के हमारा यह कृदम है operation दर्वीक प्रारम किया है सिस्टा चार operation प्रारम किया है self-defense की training लाखों चात्राओं को इस दिल्ली में डिया चुकी है हो और हमारी पुलिस जाकर ही ये सेल्फ डिफेंस की ट्रेनिंग यहां की शात्राओं को महिया कराने का काम कर रही है एक दूसरा प्रस्म जो यहां पर एक खड़ा हुआ है कि अपराद बड़ी तेजी के साथ बढ़ रहे हैं मैं समझता हूं कि उप सभापती महोदे यदि दिल्ली पुलिस जैसे काम कर रही थी यदि वैसे ही यदि करती रहती तो मैं दावे के साथ कहता हूं कि अपराद अपरादों की संख्या यह बढ़ी हुई आन रिकार्ड दिखाई न देती लेकिन मैं कह सकता हूं कि हमने यह मुकमल वेवस्था सुलिष्चित की है कि यदि इफ आई यार भी यदि कोई दर्ज करना चाहता इफ आई यार की वेवस्था बेरे यहां पर करा दी है प्रूथ फुल अंट फेर इफ आई यार का रजिस्ट्रेशन होना चाहिए यह वेवस्था हम लोगों ने सुलिष्चित की है और उपसभापती मौदे स्वेम आप यह कल्पना कर सकते हैं कि एक साल के अंदर ही अपराधों की संख्या जस्ट डबू हो जाएगी इसका मतलब यह है कि पहले इफ आई यार जो लोग दर्ज कराना चाहते थे उनकी अफ़ाईयार दर्ज नहीं होती थी आज एक छोटी सी घटना के लिए भी कोई अफ़ाईयार दर्ज कराना चाहता है फ़ाईयार दर्ज कराना मैं आप से नहीं अब खुद ही अपने दिल के उपर खुद ही अपने दिल के उपर हांत रख कर पूछे आनन सरवाजी मैं आप से पूछना चाहता हूँ मैं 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 कहता हूँ यह हमारी सरकार आने के बाद एक आए एक यह अपरादों की संख्या दिल्ली में बढ़ गई जो हक जो हकी अफायार का सवाल नहीं है अक्शन का सवाल है अफायार आप लाखू करिये और अक्शन एक पर ने हो अक्शन भी हो रहा है अफायार होता चाहब बढ़ एक्शन चुज़ा ले ना एक शी एक्शन का जहां तक मैं कह सकता हूँ की एक साल के अंदर दिल्ली में कोई भी communal tension at work communal violence की कोई घटना ने यह भी यह भी हमारा achievement और अब लोग बाइट यह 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 बोले बोले मंदरे साब बोले मेंसर मेंसर सुरू करो कितने लोगों के विरुद्ध कारवाई हुई कितने लोगों को सजा मिली इसका आंकड़ा मैं इस समय प्रसुत नहीं कर सकता हूँ आपकी इजाज़त होगी तो मैं सदन के सदस्चों को उसकी मैं जानकारी मैं दे दूँगा लेकिन मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि दिल्ली की कानून और विवस्था को चुस दुरस रखने के लिए दिल्ली पुलिस अपनी तरफ से जितना भी अधिक्तम प्रयत संभो है वह प्रयत्न कर रही है और आगी भी हमारी ये कोसिश जारी रहेगी हमारे मित्र केशी त्यागी जी ने जवाहला नहरू इन्वस्थी में लड़कियों के छात्राबास में कोई पुलिस वाला गुश गया इसकी दूनों ने चर्चा की लेकिन मैं जानकारी देना चाहता हूँ कि ऐसी कोई जानकारी ना तो हमारे पास है ना हमारी दिल्ली पु ये मिल गए एक भी पुलिस वाला साधी वर्दी में यदि लड़कियों के शात्राबास के गेट पर फटक गया होगा तो उससा भापती बहुत है उसके पुरुद्ध कथोर कारवाई जाए ऐसे लोगों को माफ नहीं किया जाए ऐसी कोई घटना नहीं घटित हुई है पठ के बारे में संशेप में बातें रख रहा हूं क्योंकि जेनू प्रमाइस के अंदर की जो भी घटना है उसके बारे में हमारी श्रहोगी एशावडी मिनिस्टर स्रमती इसमृती रानी अपनी बात रखेंगे पटियाला हाउस कोट में जो घटना घटित हुई है जो घटना घटित हुई है अभी हमारे पास आ गया कन्विक्शन रेट यह भी हमारे पास आ गया है बहुत अच्छा लेकिन मैं पहले कह चुका हूं उपसे वापती महोद है कि मैं आगे आपकी इजाज़त होगी तो मैं इस सदन में उसे रखूंगा इसलिए मैं उसको रखने नहीं ज अधिन दो आ यह है कि पटिया पटिया अलाहाउस पटिया आलाहाउस कोड़ की जो घटा है बहुती द्रभागे पूर्ण है उसकी मैं निंदा करता हूं पहले भी निंदा किया था और आज भी मैं निंदा करता हूँ एक एक सुन लिए सुन लिए पूरी मेरी बात सुन लिए कोई भी विवेक सील प्राणी इस प्रकार की घटनाओं की प्रसंसार नहीं कर सकता है और जो ही एक घटना घटी थूई तुरंत दिल्ली पुलिस कमिस्णर से इस सम्वत में मैंने जानकारी हासिल की और उसी समय मैंने कहा था कि इसमें कठोर से कठोर कारवाई की जानी चाहिए और मैं और मैं यह भी आपको जानकारी देना चाहता हूँ जो भी विधिसम्वत है वह कारवाई हमारी दिल्ली पुलिस ने की है और इस सदन चाहता है तो मैं उनको जानकारी खार मिल गई होगी जो हमारा स्टेट्मेंट है उसके माध्धम से जानकारी मिल गई होगी कि उनके विरुद्ध क्या कारवाई है देखिए जेल में हैं कि बाहर है यह सब सारा जो भी फैसला करना होगा या ने ने देखिए जेल में हैं कि बाहर है इसका फैसला जो भी करना होगा आरोप जो लगे हैं वा सही है या गलत हैं जो भी फैसला करना होगा या तो अदालत कर कि श्रवन मैं इसका फैसला नहीं कर सकता कि उनके विरुद्ध जो एफाई यार दर्ज है वह सही है या गलत है वैसे हमारी सरकार का जहां तक प्रस्व है पुलिस के इन्वेस्टिगेशन के काम में हम कभी भी हस्तक्षेप नहीं करते हैं और न कभी हम उसमें इन्वेस्टिगेशन के मामले में किसी प्रकार का कोई हफ्तक्षेप मैं कभी करना चाहूंगा जिस विधायक की भी बात की गई यो मारपीट हुई है उस विधायक की भी ऐरेस्ट हुई है और उनके विरुद्ध भी अफाई यार दर्ज हुई है उप्चमापती मोहदे इस बात की मुझे जानकारी मिली है और वैस वैस क्रिपा करके इस मानिया सजन को आप ये बताएं कि जो कारवाई जो सब लोगों ने देखा देश और दुनिया में चाहे विधायक की बात या वो अधिवक्ता थे या बाहर के लोग थे बुंडे थे मवाली थे जो लोग आए बाला लोग ऐसी गंदे काम नहीं करते हैं और अदालत के अंदर अदालत के बाहर हुआ दिनों दिन लग गए पटेला हाउस और तिलक मार्क पुलिस स्टेशन में फैसला मीटर्स में है किलो मीटर्स में नहीं है वहां से वहां जाकर उनको उसी वक्त पकड़ सकते थे आदे घंटे के अंदर दो मुकद में रिजिस्टर भी हुए और दोनों में बेल करके उनको सलाम करके भेज दिया इसको आप सक्त कारवाई मानते हैं इतनी देश के नाम खराब हुआ है और लोगों में भैब का बातावरन है कि क्या यहां लोग सुरक्षित हैं नागरिक है मीडिया है वकील स्वेम है और जो लोग अरोपी है मैं उसमें नहीं जाता कि आरोप सही है घलत है और दालत तै करेगी पर क्या आरोपी को भी जिसको पुलिस अपने सुरक्षिन में लेती है उसको रक्षा करना एक संभिधानी करतव है संभिधानी करतव है आर्टिकल 21-22 स कहते हैं उनके भी बानवादिकार है उनकी सुरक्षा और सुरक्षा भी का भी अधिकार है ओके ओकत में यहां पर पहले भी चले हैं आपे जिकर हुआ पर क्या ये आप इसको सक्त कारवाई मानते हैं या आप सवाल करेंगे उनसे कि इसको गंभीरता को देखते हुए क्यों सब्सक्त कारवाई मैं इतना ही कहना चाहूंगा कि जो भी अपराधी है जिन्हों ने भी किसी प्रकार की गुस्ताखी किसी प्रकार की गल्टी किये है तो उनके विरुद्ध कारवाई होगी इतना ही मैं कहना चाहूंगा और कठोर कारवाई या कोई बहुत और अभी मुझे जानकारी अभी प्राव यफायार उसी दिन दर जोई है जिस दिन की घटना यफायार में कोई बिलंब नहीं हुआ है यफायार में बिलंब नहीं हुआ है तो इतना ही कहना है जो भी दोशी हैं उनके विरुद कारवाई निश्चित रूप से होगी लेकि धाराँ धाराँ की भी जानकारी मैं कहता हूँ झारा यह काउन सी लगी है कमजोर利 जी है कि Billio मचबूत लगी हैं अब इन सब इन सब सारी चीज़ों का फैसला हो मिनिस्टर करेगा इसका फैसला हो मिनिस्टर करेगा कौन सी धाराओं में फाई यार दर्जे है क्या है हो मिनिस्टर नहीं करेगा पुलीस नहीं करेगा पुलीस करेगी पुलीस अपने कैसे पुलीस तो शामल थी उसमें पुलीस पार्टी थी उसमें ऐसा मत थी पुलीस की कस्टोडियन कस्टोडियन हीटिंग हो रही थी वह अप डॉक्टर वीडियो पे कनया कुमार सिडीशस केस लग सकता है और असली वीडियो पर एफ आई आर करके दो मिनिट में छुटी लग हो सकती है ये सवाल है ये सीधा मैं मानिये ग्रेमंत्री जी मैं आपका बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ ये उधर से उन्होंने लपेट लपेट के सवाल है जो प्रिमाइसिज में हुआ कोट के जिस तरह से अमले ने लोग को मारा जिस तरह से वकीलों ने लोग को मारा उनके खिलाफ कौन सी धारा में वो बाहर क्यूं है वा 5 मिलन बाहर की होनी है वो 5-5-10-10 साल के लिए अंदर क्यूंने है ये साथ मीडिया को मारा कोई अपराद करेगा उसे उसे 10 दिन जेल के अंदर रहना चाहिए कि 10 साल जेल के अंदर रहना चाहिए इसका फैसला न तो पुलिस करेगी नग्रिह मंत्री करेगा इसके लिए फोर्ट करेगी पुलीस कुंसी धारा लगाती है उसके अधार पर फोर्ट करेगी करेगा कि क्या क्या उसके उपर सिक्षा होनी की नहीं है लेकिन गिरफतार तो पुलीस करेगी कौन से धारा में जनाब धारा के उपर बताईए चात्र एक सो चाइमा फेशिया चात्रों आप गिरफतार करते हो एक सो चौवीज बी में सेडिशन और इस वोगिरफतार करते हो आप जो है यह है सभापती मेरी एक उप सभापती महुदा है मैं समझता हूं जितने भी मैं देख रहा हूं कि कई सम्मानिस सवाल पूछना चाहते हैं एक ही बार जो पूछना चाहते हैं वो पूछने उसके बाद मैं उत्तर देता हूं आई बी एन सेवन के पत्रकार पांडे तीन दिन तक अस्पतार में भरती रहे उन पर क्या आई फायर दर्विजे न वताई उनकी खिलाफ जिन लोगा ने उनको पीटा और उसके साथ साथ स्टिंग ऑपरेशन हुआ उसमें स्टिंग ऑपरेशन में वह हूँ वकील जिसको करवा दिया और साथ में यह कहा कि अगली बार खाले दो मेर आएगा तो पेट्रल बं फैका जाएगा उस पर आपने क्या करवाई की okay okay would you like to reply are you the home minister are you the home minister are you the home minister would you like to react is he the home minister are you the home minister no discussion being over you like to say no more question no more question no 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 more question no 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 more question sit down no more no more question no that's all time over time over no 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 time over minister replied that is okay do mister do you want to say anything more than you can say with that it is over if you want to say anything more say please please rather sit down no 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 i am not allowing you okay you are question sit down and you already asked no no i am not allowing you try to please no let him let him complete let him complete then you survive okay let him complete i am not allowing you you already asked sit down sit down i am not allowing i am not allowing sit down you can complete the reply okay now i am not allowing you whatever you are to say you reply and then we will stop how much so how much i am yeah i am i am i am yeah i am yeah फिर आखे राहे हैं ये एक्यूज लाइयर ओम शर्मा बिक्रम सिंह चोहान और यह पलस्पाल सिंह अरेस्टेड रेली सुर उसके बाद बीजेपी अमले अपी सर्मा अरेस्टेड अनुडर आइपी शर्मा अंडर आइपीशीट, 147 149 323 134 now please you listen 149 323 232 ipc let's see pending pending investigation pending investigation जिसी अपर गाव शोच यह लोज़े लिए राव जैने शोच प्रेश एक बनेट मेरी बाद पैंदेविरे शुदित्त विल्याइ मेरी बाद मेरी बाद मेरे बाद मुथा हूं अब डेके मनेका अब लिए जिन जिन एक्यूस के खिलाब जो जो धाराएं लगी हैं उसका तो मैंने उलेक किया लेकिन मैं एक तीसरे F.I.R. की भी यहां चर्शा कर देना चाहता हूँ यो पेंडिंग इन्वेस्टिकेशन 17 तारी को जो दर्ज हुई है इसमें हो सकता है कि और बहुत सारे लोग इस ग्रिप में आ जैंगे लेपलीस वाट इस इस 147, 149, 427, 323, 341, 186, 332, 363 यहां आएपीसी की धाराएं लगी हुई है उप समापती महदाए इन्वेस्टिकेशन का काम चल रहा है और मैं समझता हूं कि इडिविस्टिकेशन के परेडामों की हमको परतिक्षा करनी शाहिए यदी यदी दिन्ली पुलिस किसी के साथ इंग जस्टिस करेगी तो मैं समझता हूं कि कोर्ट निश्ची तरूप से उसका तंग्यान देगा और जो जो जिस्टिक जो मी अपराब किया है इसको ये अध़न देग बड़ बचाया के आ है लिए एक इनकी मदद की जारी है हम इल्टिस सदॉस्टिस राइड ली कहें हम बशितिस कखेंगें और बिअन्टिस सदॉस्टिस राटिज़न फाटिजान यसाचल राफ्नोर कि एभ खेक। अ कि अ अ क्राफ्यू को tit बपेंद्र यादा हो